आज में रास्थान की एक बहुत ही बड़ी आराग दिश और प्राचिन दिश है यह बहुत ओल डिश है चिकन भरता आपने बेगन का भरता खाया होगा लेकिन चिकन भरता नहीं सुना होगा आज हम बनान जा रहे हैं चिकन भरता मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करें बेर आइकन को दबाएं लाइक करें कमेंट करें और श चिकन ब्रेस्ट एक किलो यह सेमर स्टिक है दो टुकडे पांच लोंग है चार छुड़ी लाइची एक तेज पान के टुकड़ा चार हमर पास यह लेशन की कलिया है अधर चमच टेबल स्पून नमक है और आठ से दस काली मिर्च है इनका उप्योग हम जब चिकन को बॉइल करेंगे इसमें इनका उप्योग करेंगे इसके लाबा जो इंग्रेट्स में इस पगार है यह आप देखेंगे दही है मेरे पास लगबाग 60 ग्राम इसमें से हम दो ट दो टेबल स्पून लाल मिर्च यह धनिया पाउडर है आधा पीसा हुआ यह एक टेबल स्पून है यह गरम मसाला है को अधर टेबल स्पून चार इलाची है हरी चार लोंग तेश पान के पत्ते है यह यह आधे और सिनमन स्टिक है दो टुकड़े आधर टीज स्पून पॉडर और ये जीरा पॉडर है हमार पास ये लगबग आदर चमबच है इसके लबा सो ग्राम हरा धनिया पांच हरी विर्ची बीस हमार पास ये काजू के टुकड़े हैं इनका प्रियोग हम पेस्ट करेंगे इसको और पेस्ट करके इस चिकन भरते में डालेंगे ये तीन प्याज है जिनको हमने चॉप कर लिया है और तीन ही हमार पास टमाटर है जिनको हमने चॉप करके रख लिया है ये नमक है जो हम में इंग्रिएंट उसमें एक टेबल स्पूर यूज करेंगे और आखरी में फ्लेवर देने के लिए एक टेबल स्पूर कसुर मेथी का उप्योग हम करेंगे चिकन भरता हमने क्रेशन कुपल लिया है और लगवा इसके अंदर तीन ग्लास पाई डाल दिया है अब गेश चाल लोंग, सिर्मेश्टिक, कारे मिर्च और यह थोड़ा सा जो अहला चमच नमवखे इसको डाल देंगे और इसके अंदर जो हमारे प्रेस्ट है मैं बताता आपको कि एक किलो है इसको बढ़िया दो सेटी लगा लेगे है काड़ा यह हमारे बढ़ा मचुकी है अब यह हमारा की है अब यह हमारा की है अब देशेगी अब देशेगी अब दाल देते हैं इसको डाल देते हैं अब बेरों मसाले में हमारे पास यह इसलाजी है आप देख रहे हैं यह आप पास लोंग है यह आप देख रहे हैं तेखपन और दो टुकडे सेमन स्टिक हैं आप अधा मिनिट हो चुका है अब हम इसके अंदर प्याज आएं अब इन प्याज को अब इन प्याज को अब इन प्याज को हम लगभग 8-10 मिट रखेंगे और लाइट बाउन कर लेंगे यह दूसरे सिटी थी इस प्याज से हमारी दो सिटी हो चुकी है अब हम फूकर को थोड़ा देर बेट करके ठंडा कर लेंगे मैं गेस को बंद कर रहा हूं हमारे प्याज जो है मेडिया हो चुके हैं ब्राउन और इसके हम दो चमच लेसर द्रका पेस्ट डालेगे इसको बढ़िया सोते कर लेंगे जो हम लेसर द्रका पेस्ट जाल देते हैं तो बड़ा ध्यान एकना पड़ता है नहीं तो यह नीके लग जाता है करें तो अधर भी आज़ी जाल देगे आज़ा जाने तो अधिर द्रका बड़ा है जिसके साथ ही यह मुआरे खटे बड़ा तैमाटर नहीं डाल देंगें हमारे प्याज और टमाटर अच्छे गुन लिए हमेने इनको मढ़िया इसका पेश त्यार हो गया है अब इसके अंदर जो हमारी अरी मिर्चे इसे डाल देते हैं इसके बाद यह नमक है एक टेवर स्पून हल्दी है आधा टी स्पून मिर्चे आप अपने आवश्यक्ता आशा डालें एक टेवर स्पून हरा धनिया पाउडर है स्वारी धनिया पाउडर है और यह आधा टेवर स्पून जीरा पाउडर है इसके साथ में आपको बता दूं कि यह हमारा जो दो स्रीटी बच चुकी थी चिफन जो है बहुत बड़िया बाइल हो गया है अब इसके जो स्टॉक है इसका स्टॉक का प्रियोग ही करूँगा मैं पानी अलग से नहीं डालूँगा इसे से पूरे मसाले को भूनूगा चिकन स्टॉक से जो हम चिकन भरतब राएंगे उसका ट्वेस्ट बहुत ही अधिरती होगा गेस को वापस तेज कर लेंगे हमने ठंडय पाने का प्रियोग नहीं किया है नगरम पाने का हमने जो चिकन का सूप निकला था उसी में इस ग्रेवी को बना रहे है आप देख रहे हैं कि हमारा मसाला है यह असी प्रतिशत बुन लिया है इसमें सिर्व 20 परशंट की देरी बाकी है अब में यह साथ बहुत है था यह चिकन के स्टॉक है इसे मैंने चान लिया था इसे बुनने के लिए प्रियोक कर रहे है इस टॉक का साथ ही इसके अंदर हमार पास दही है दही भी ढाल देते हैं अब इससे बड़िया मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से एक बार गुल लेंगे आप देखेंगे कि हमार जो चिकन ब्रेस्ट है यह बहुत बड़िया बॉइल होगी है अब मैं एक चिकन ब्रेस्ट उठाता हूं और आप उताता हूं कि पिराए में कि एसके श्लेट करना है इस पकार से हम इसको श्रेट कर लेंगे इस पकार से पूरे चिकन को श्रेट कर लेंगे एक, दो, तीन, तीन तीन श्रेट करके अलग से लगे लेंगे जो कि Do G कि एक जम्मच के मदध से इसमें म्ला जयेंगे इसे अच्छा मिक्स कर लेंगे मसाले में चिकन भरता आपने कहीं भी नहीं घाया होगा इसे जरूर बनाएं अब इसमें यह हमारा जो मेन इंग्रेंट है बादाम काजू का स्वारी पेस्ट है यह काजू का बादाम का प्रेव हमने नहीं किया है इसके लबा आप गजा था कि यह मलाई है यह आप चाहें तो डालें नद नद लें यह हमार पास स्टॉक है चिकन का जो सूप निकला था एकंड़ा हमने मेश कर लिया है आप देखेंगे यह हमार पास गरम मसाला है आदा चमच अब हम इसका प्रियोग कर रहे हैं यह दनिया है अरा दनिया बड़ा फ्लेवर देगा यह हमने तेज कर दिया है अब इनने अच्छा मिला लेंगे अब इसे अच्छा पका लेंगे यह एक बोल श्टाक हमारे पास बड़ा हुआ है इसे भी डाल देते है और अच्छे से मिक्स करके इसे भी ढ़ाग देंगे लगभग 10-15 मिट के लिए आप देखा कि हमारा जो चिकर बड़ता है लगभग तयार है अब इसमें फ्लेवर देने के लिए यह कसूरी मेथी है इस कसूरी मेथी को हम बड़िया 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 दिस लेता है और इसे लगभग 5 मिटी के लिए हम ढग देंगे हमारा चिकर बड़ता बनका तयार हो चुका है इसे कसूरी मेथी को हम बड़िया इसमें मिला लेते हैं आप देख रहे हैं कि चिकर बड़ता बनका तयार है अब मैं गेस को बंद कर रहा हूं और इसे एक सेपरेड ब्लेट में निकाल रहे हैं आप देख रहे हैं कि हमारी जो आज की रसे भी है चिकर भड़ता बनका तयार है मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि आप लोग भी इसे ट्राय करें और अपना फीड़ दें अगर पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब जरू करें थैंक्यू झाल